नमस्कार। आज अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस के अवसर पर आप सभी का राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय के मंच पर हार्दिक स्वागत है। योगा हमारे आध्यात्मिक स्थिरता के साथ ही ऊर्जा का भी स्रोत है, जिसमें हम व्यायाम तथा ध्यान के माध्यम से तनाव मुक्त और स्वस्थ जीवन शैली को प्राप्त कर सकते हैं। हमारे आज के स्पीकर डॉक्टर Krishna Kant Shukla जी हैं। डॉक्टर Krishna Kant Shukla एक संगीतकार, वैज्ञानिक, लेखक, कवि, शिक्षक और दार्शनिक हैं। इन्होंने अपने एमए एवं पीएचडी की degree State University of New York से ग्रहण की है। Krishna Kant Shukla जी का जन्म पटना, बिहार में हुआ था तथा वह वाराणसी में रहते हैं। उनके विभिन्न टॉक्स, इंटरैक्टिव सेशन, इंटरव्यूज और संगीत कार्यक्रम देश विदेश में आयोजित होते रहते हैं। उन्होंने ग्रामीण भारत के लोकगीतों पर व्याप्त शोध एवं रिकॉर्ड किए हैं। इनमें से कुछ गीत की लोक परंपरा तो लगभग 1400 वर्ष से भी अधिक पुरानी है। उनका व्याख्यान आध्यात्मिक परिस्थिति को भारत और विदेशों में व्यापक प्रशंसा प्राप्त हुई है। यह धर्म, विज्ञान और पर्यावरण के सामान्य क्षेत्र में एक नया उभरता हुआ क्षेत्र है। मैं अब राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय के महानिदेशक श्री अद्वैत गडनायक जी से अनुरोध करूंगी कि वह इस विषय में दो शब्द कहें। सर।
शुक्ला जी नमस्कार।
नमस्कार, नमस्कार।
बहुत साल हो गया शायद सुजाता जी का साथ हम मिले थे एक बार, याद होगा।
जी। अच्छा, हाँ जी।
जब सुजाता जी कल्चरल मिनिस्ट्री में थे, एडिशनल सेक्रेटरी, तो उस टाइम हम सारी प्लान किए थे कि कैसे आर्ट को योगा का साथ मिलाएंगे।
जी।
तो आपका आज इतना अच्छा है कि वो International Yoga Day में हम मिल रहे हैं। और ये जो, अ, योगा आर्ट में एक्चुअली आर्ट बहुत स्पिरिचुअल होता है, हम भी बिलीव करते हैं आर्ट ही स्पिरिचुअल, स्पिरिचुअल ही आर्ट है। तो योगा और जो प्रोसेस, एक जो प्रोसेस होता है आर्ट में, हम जैसे पेंटिंग करते हैं, लेयर बाय लेयर काम करते हैं, वाटर कलर हो, ऑयल कलर हो, कि स्कल्पचर में बनाते हैं, एक लेयर बाय लेयर काम करके एक जगह में हम पहुंचते हैं। तो मेरे को भी ऐसे लगता है कि, आ, हमारे जो प्रोसेस वो काफी तरफ वो योगा का जो प्रोसेस है उसी तरीका हमारा आर्ट का, कोई भी आर्टिस्ट को आप स्टडी करेंगे उसी हिसाब से हम लोग काम करते हैं। तो आज सबसे बड़ी बात है, आप साइंस, एक्चुअली आप साइंस बैकग्राउंड से हैं, तो आपको ये सारी चीज इजी आप एक्सप्लेन कर सकते।
जी।
और इतना एक्चुअली उस टाइम में हमने बात किया था आपसे, वो सारी चीज हमको थोड़ा थोड़ा बताए थे कि कैसे हम उनको साथ जोड़ सकते। तो आज सबसे बड़ी बात है कि हम आर्ट का साथ जोड़ना हमारी उद्देश्य है, लेकिन आपका स्पीच का बात हम थोड़ा इसको सब आर्टिस्ट को बहुत फायदा होगा इसमें कि किस तरीका हम उसको रिलेस, मतलब वो प्रोसेस तो ठीक है जो मैं बात बता रहा हूँ कि एक आर्टिस्ट किस प्रोसेस में काम करता है और एक स्पिरिचुअल जो Yoga का बात आज आ, जो साइंस है, क्योंकि एक बॉडी साइंस होता है जो कि इसमें आप जो प्रोसेस में काम करते हैं, तो दोनों का आसपास कहाँ हम मिलेंगे। और सबको अच्छा, सबको जितने भी जुड़े हैं सबको धन्यवाद, जितना आर्टिस्ट, जितना फिलोसोफर, साइंटिस्ट, सब लोग के लिए ये बहुत बड़ा उत्साह रहेगा और इसमें हम बहुत कुछ हमको मिलेगा। और इसी तरीका हम साथ मिलके बहुत आगे प्लान करेंगे। आपसे पर्सनल मिलना मैं चाहता हूँ। अभी तो आप बनारस में है शायद,
जी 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 बनारस में है जी।
शुक्ला जी बनारस में है ना? तो हम पर्सनल मिलना चाहते हैं अभी इसे प्लान करके, तो आ, ये आपका हाथ में है, अभी आप इसको शुरू कर सकते हैं। धन्यवाद, सबको प्रणाम।
नमस्कार नमस्कार
सर आप और
जी।
बहुत बहुत धन्यवाद डीजी सर। अब मैं डॉक्टर शुक्ला से अनुरोध करूँगी कि वो आज के सेशन की शुरुआत करें।
अच्छा, अम, मेरा एक रिक्वेस्ट है शिवशंकर जी से, शिवशंकर जी अगर सुन रहे हैं कि बैकग्राउंड में बहुत लोगों की आवाजें सुनाई दे रही हैं तो शायद इसको ग्लोबल म्यूट कर दें। जब जब हम बोल रहे हैं तो सिर्फ मुझे अनम्यूट रखिए, बाकी ग्लोबल, अ, लोगों को म्यूट कर दीजिएगा तो फिर, अ, ये डिस्टर्बेंसेस नहीं होंगे, ऐसा मुझे लगता है।
हाँ, मैं, हाँ,
जी जी सर बिल्कुल। मिस्टर पॉल, पार्टिसिपेंट्स को म्यूट ऑल का ऑप्शन करके सर को अनम्यूट कर दीजिए।
हाँ, मैं सबको, सभी को म्यूट कर रहा हूँ अभी, और, और उसके बाद सर अनम्यूट करेंगे।
जी ठीक, ओके। अच्छा, तो मैं शुरू करूँ, आप लोगों का परमिशन हो तो मैं शुरू करता हूँ जी। आ, मैं शुरू करूँगा कुछ एक इन्वोकेशन से, अम, आ, तो वो आप लोग सुनिएगा। ये संस्कृत में है। वर्णानां अर्थ संघानां वर्णानां अर्थ संघानां रसानां छन्दसामपि वर्णानां अर्थ संघानां रसानां छन्दसामपि मंगलानां च कर्तारौ मङ्गलानां च कर्तारौ वंदे वाणी विनायकौ। भवानी शङ्करौ वंदे। भवानी शङ्करौ वंदे। श्रद्धा विश्वासरूपिणौ याभ्यां विना न पश्यन्ति सिद्धा स्वान्तस्थमीश्वरम्। वंदे बोधमयं नित्यं गुरुं शङ्कररूपिणौ। यमाश्रितो हि वक्रोऽपि चन्द्रः सर्वत्र वन्द्यते। चन्द्रः सर्वत्र वन्द्यते। ॐ वाङ् मे मनसि प्रतिष्ठिता, मनो मे वाचि प्रतिष्ठितम्, आविराम एधि वेदस्य मा आणीस्थः, श्रुतं मे मा प्रहासीनाधितेनाहोरात्र सन्दधां ऋतं वदिष्यामि, सत्यं वदिष्यामि, तन्मामवतु तद्वक्तारं भवतु, अवतु माम्, अवतु वक्तारम्, अवतु वक्तारम्। तो सबसे पहले मैं आ, सब श्रोतागण को मैं प्रणाम करता हूँ, जो दिव्य आत्माएं, आ, प्रकाशमान आत्माएं आ, सुन रही हैं इस जूम सेशन में। मैं सबको प्रणाम करता हूँ, खास तौर से जो भारतवासी हैं, क्योंकि भारतवासी जितने भी हैं ये सब ऋषियों की संतानें हैं, इनका डीएनए बहुत ही पवित्र है। मैं पूरी दुनिया में घूम लिया हूँ, तब जाके मुझे समझ में आया अपने भारत भूमि के मिट्टी की सुगंध में कौन सा चमत्कार है और उसकी क्या कीमत है। तो तब से मेरे दिल में भारत माता के लिए और भारतवासियों के लिए, वो चाहे कोई भी हो, किसी भी प्रांत के हों, मेरे दिल में अपार श्रद्धा और प्रेम है ऐसे लोगों के लिए। साथ साथ I would like to give thanks to, because this is an international uh, broadcast, uh, the, all my friends, all our friends from foreign countries and foreign cultures uh, who have uh, tuned in today, I would like to welcome all of you, and I would like to bow down to the divinity within all of you.
ओके, तो आज का ये टॉपिक मुझे दिया गया था आ, ये आप लोगों की तरफ से, Spiritual Ecology and Yoga. तो इसके बारे में थोड़ा सा संक्षेप में मैं बता दूं। Spiritual Ecology जो है, it is a newly emerging field. इसमें पाँच छः लोग हैं दुनिया में काम कर रहे हैं, जिसमें से कि uh, मुझे भी सौभाग्य मिला है इसमें काम करने का। It is a area of intersection between religion, science and environment, और you can say spirituality, science and environment. तो इसमें अलग अलग पक्ष में लोग काम कर रहे हैं। मेरा पक्ष ज़्यादातर वैदिक इकोलॉजी पे है। और इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि आप लोग इसमें से आप सब लोग अनभिज्ञ नहीं हैं कि इस समय बड़ी विषम परिस्थिति जो शायद इस पूरे पृथ्वी के इतिहास में इस तरह की आ, समस्याएं और इतने बृहद समस्याएं और इतनी भयंकर समस्याएं शायद पहले नहीं थी। जो पर्यावरण की क्षति हो रही है, हम आपको एक, मैं जब पीएचडी कर रहा था अमेरिका में, तो एक मैंने लेक्चर सुना था, अब मर गए वो, उनका नाम था, ये बहुत बड़े एस्ट्रोनॉमर थे कॉर्नेल यूनिवर्सिटी में, कार्ल सेगन। तो उनकी कुछ साल पहले मृत्यु हो गई। तो उन्होंने बहुत अच्छी एक बात कहा था, उन्होंने अंग्रेजी में बोला था नेचुरली। <laughs> उन्होंने कहा था कि whatever dreams you have, whatever dreams you have, they are not going to happen if you cannot breathe the air and drink the water. तो अभी भाई साहब कलाकार की बात कर रहे थे, चाहे वो आप कलाकार हों, चाहे आप स्टॉक ब्रोकर हों, चाहे आप इकोनॉमिस्ट हों, चाहे डॉक्टर हों, चाहे लॉयर हों, चाहे साइकियाट्रिस्ट हों, चाहे बिजनेसमैन हों, चाहे दूध बेचने वाले हों, चाहे फार्मर हों, चाहे पॉलिटिशियन हों, चाहे चीफ मिनिस्टर हों, चाहे प्राइम मिनिस्टर हों, आपके जो सपने हैं वो वो पूरे नहीं हो पाएंगे अगर आप सांस नहीं ले सकते हैं और पानी नहीं पी सकते हैं। तो इसलिए ये बहुत बड़ी समस्या है और हम सब लोगों को इस समय अपनी अपनी क्षमता के हिसाब से, अपनी क्षमता के अनुकूल हर स्त्री, पुरुष और बच्चे को अपनी क्षमता के अनुसार इस जो है ये महारोग है, इसको दूर करने में अपना योगदान देना चाहिए। तो आ, मैंने, मेरा यह है कि Spiritual Ecology जो है वो एक ऐसा सब्जेक्ट है जो इसी समस्या का समाधान खोज रहा है। एक तरह से समझ जाइए कि आ, जैसे कि कोई कुशल डॉक्टर होगा तो आ, वो इसके पहले कि आजकल ऐसे बड़े सारे डॉक्टर देखे हैं, क्षमा करिएगा, जो कि उनके पास आप जाइए, आपने मुंह खोला नहीं, आपने बताना शुरू किया कि नहीं कि हमारी क्या तकलीफ है, वो अपना पर्चा लिखना शुरू कर देते हैं।
या तो टेस्ट लिखना शुरू कर देते हैं। तो ऐसे डॉक्टरों को मैं प्रणाम करके और मैं चला जाता हूँ, क्योंकि पहले आप डायग्नोज करिए, पहले समझिए कि बीमारी क्या है, उसकी जड़ में जाइए, उसकी जड़ को समझिए कि रोग का कारण क्या है, तब आपको अधिकतर क्या होगा कि उसका निवारण वहीं पे बैठे-बैठे समझ में आ जाएगा। अगर आपने कारण को ठीक से समझ लिया, जो रोग है उसकी जड़ को समझ लिया, तो उसका निवारण आपको अपने आप से ही सहज रूप से पता चल जाता है, प्रकृति आपको दे देती है। तो ये आजकल ये बहुत कम लोग करते हैं। होम्योपैथी इसमें बहुत कुशल है, आयुर्वेदाचार्य भी इसमें बहुत कुशल हैं, जो पहले आपसे पूरा आपका हिस्ट्री कि आप कब सोते हैं, कब खाते हैं, क्या करते हैं, आपकी रोगों की हिस्ट्री क्या है, ये लोग जो है, इसीलिए हमारा विश्वास ज़्यादा इन लोगों पे रहता है। तो उसी तरह से ये जो महारोग है कि पर्यावरण नष्ट हो रहा है, अच्छा उसके साथ साथ उसके जो प्रभाव होते हैं कि दे, देशों में अशांति फैल रही है, जॉइंट फैमिलीज ब्रेकअप करके संयुक्त परिवार जो है वो टूट रहे हैं, लोग न्यूक्लियर फैमिलीज में आ रहे हैं, न्यूक्लियर फैमिली में भी रहने के बाद उसमें भी लोग टूट रहे हैं, पति पत्नियों के डिवोर्स रेट, अगर आप फैमिली कोर्ट में चले जाइए तो आपको डिवोर्स कोर्ट में चले जाइएगा तो आजकल किसी भी देश में तो आपको खड़े होने की जगह नहीं मिलेगी। तो फैमिलीज टूट रही हैं, बच्चों और माता पिताओं में गैप्स हो रहे हैं, बच्चों की एक, एक अलग सी विचारधारा बन रही है, एक अजीबो गरीब माता पिता का उनके ऊपर कोई अधिकार ही नहीं रह पा रहा है, और ऐसा भी नहीं कि वो लोग बहुत खुश हैं। इस समय जो जो बहुत विकसित देश हैं, जिनमें से कि अमेरिका एक देश है, तो वहाँ पे आ, मेरा काफ़ी समय बीता है, तो मैं इस बात से बहुत विचलित था कि वहाँ पे टीनेज सुसाइड रेट बहुत हाई है और ये आ, क्या कहते हैं कि डिप्रेशन बहुत हाई है, और एक एक नया रोग है पिछले दस साल में आया है, attention deficit hyper activity hyper activity disorder, मतलब कि वो अटेंशन नहीं दे पाते हैं। आज जो पता चल रहा है कि जैसे कि स्कूल में क्लासेस एक घंटे के होते हैं, तो एक घंटे तक बच्चे, आजकल के बच्चे जो है वो अटेंशन नहीं दे पाते हैं। वो ज़्यादा से ज़्यादा दस मिनट पंद्रह मिनट के बाद वो बिल्कुल उनका अटेंशन ही खत्म हो जाती है। और मैं जब वहाँ पिछली बार गया था तो एक न्यूज़ आइटम मैंने पढ़ा कि वो एडीएचडी का मेडिकेशन जो है उसके सिक्स मिलियन प्रिस्क्रिप्शंस एक महीने में सिक्स मिलियन प्रिस्क्रिप्शंस लिखे गए थे, वो दवा खत्म हो गई थी, उनको यूरोप से लगवाना पड़, मंगवाना पड़ा था। ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर ने एक, एक स्टेटमेंट में आधी वो हंसते हुए बोला था, लेकिन उसमें कुछ सच्चाई भी थी। उन्होंने कहा कि हम लोगों को एंटी डिप्रेसेंट्स लगता है अपने वाटर सप्लाई में डालना पड़ेगा, इतने ज़्यादा लोग एंटी डिप्रेसेंट्स हैं। तो अब तरह तरह की समस्याएं हैं।
मतलब ये breakdown of families, individual लोगों का जो है डिप्रेशन एटसेट्रा। और तो इनका अब प्रश्न ये उठता है कि इन सब प्रॉब्लम्स का जो हम इन सबको लिंक्ड लिखते हैं, जो ग्लोबल लेवल पे प्रॉब्लम्स हैं, कंट्री के लेवल पे हैं, फिर सोशल लेवल पे हैं, फिर सोसाइटी के लेवल पे हैं, समाज के लेवल पे जो क्राइम है और तरह तरह की चीज़ें जो बढ़ रही हैं आजकल, जो हमने अपने बचपन में हिंदुस्तान में कभी सपने में भी नहीं सुना था कि बुढ़े लोगों को घर से निकाल दिया जाता है। ये ये एक हम लोगों के संस्कृति की बहुत ही बड़ी चीज़ थी जिसको सब लोग जिसकी तारीफ करते थे कि हम लोग अपने वृद्धजनों के प्रति हम लोगों के मन में कितना श्रद्धा रहती है, उनका हम लोग कितनी अच्छी तरह से ख्याल रखते हैं, लेकिन वो भी खत्म हो रहा है। तो अब इसका जो है इन सब प्रॉब्लम्स का कोई जड़ है क्या, कोई क्वीन बी, कोई बीज है जिसको कि अगर हम लोग उसको वहां तक पहुंच जाएं तो खैर उसका जवाब मुझे मिला जो मैंने जो अपना Spiritual Ecology में जो काम किया है, और वो काफ़ी लंबी, उसके लिए मुझे दो तीन सेशन चाहिए होगा, तो मैं बहुत ही संक्षेप में बताऊंगा आप लोगों को। और मैं आशा करता हूं कि आप लोग जो है कम से कम अगर उसको आ, मतलब कि कम उसका सार संक्षेप तो समझ जाएंगे। लेकिन आ, कहानी इस तरह की है कि आज से लगभग सत्रह सौ साल पहले, यानी कि three twenty five A D, three twenty five A D के पहले ये पूरा विश्व जो है, पूरा विश्व का मतलब है कि सारा यूरोप, सारा अमेरिका, सारा ऑस्ट्रेलिया, ये पूरा विश्व जो है उसमें उनके जो मानव जात है, जो ह्यूमन बीइंग्स हैं, उनकी जो सोच थी, एक मूल मानसिकता थी, वो सेम थी। भाषाएं अलग थी, पहनावा अलग था, रहन सहन अलग था, कल्चरल डिफरेंसेस थे, लेकिन गहराई में जो लोगों के खोपड़ी में जो ऑपरेटिंग सिस्टम था, वो चाहे वो Maoris in New Zealand, Aborigines Australia and all the Native American tribes, the Onondagas, the Lakotas, the Sioux, the Senecas, you know, and the Mayans and the Toltecs and the Aztecs and the Incas, ये सब जो वहाँ के आदिवासी लोग थे नॉर्थ अमेरिका के और साउथ अमेरिका के, और अफ्रीका में जो तरह तरह की ट्राइब्स थी, और और क्या कहते हैं कि चाइना में जो डाओइस्ट थे, और हम लोग के यहाँ पे जो वैदिक सिविलाइजेशन था इंडिया में, इन सब लोगों की ऑपरेटिंग सिस्टम वो सेम था। वो क्या था कि प्रकृति जो थी वो वंदनीय थी, वो सेक्रेड थी, वो पवित्र थी, और प्रकृति जो है nature and earth were sacred.
प्रकृति जो है वो माँ थी। कुछ लोगों के लिए वो पिता थी, हम लोगों के लिए माँ थी, लेकिन कुछ तो थी। और वहां पे ये एक उसकी वजह से ये होता था कि प्रकृति से हम लोगों को कम से कम लेना है और जितनी अपनी आवश्यकता से ज्यादा नहीं लेना है, और अगर लेना भी है तो उसके बदले में हमारी क्षमता में जितना हम लोग वापस दे सकते हैं। वेदों में एक ऋचा है जिसका मोटा-मोटा अर्थ ये है कि हर आदमी जो है उसको पेड़ बोना चाहिए और हर एक बड़ा हरा पेड़ जो बोता है तो उसको दस संतानों के प्राप्ति का पुण्य मिलता है। तो वेद की एक ऋचा है, तच्छम यो रावणी महे गातुम यज्ञाय गातुम यज्ञ पतये दैवी ई स्वस्तिरस्तु न। इसको मैं आपको गा के सुनाता हूँ। तच्छम यो रावृणी महे गातुम यज्ञाय गातुम यज्ञपतये दैवी ई स्वस्तिरस्तु नः स्वस्तिर्मानुषेभ्यः ऊर्ध्वं जिगातु भेषजं सन्नो अस्तु द्विपदे शं चतुष्पदे। ओम शांति शांति शांति। ये ऋग्वेद की ऋचा है, शांति पाठ में आती है ये। और इसका अर्थ ये है, जो ऋषि जो अपना जो वेद वेदों का जो हवन करते थे, तो उसमें वो लोग वो उस परम सत्ता से, ईश्वर से ये प्रार्थना करते थे कि हम ये जो कॉस्मिक एनर्जी ला रहे हैं इन इस वैदिक यज्ञ के माध्यम से, जो कॉस्मिक एनर्जी आ रही है इस जगह पे और हमारे अंदर जो आ रही है, इसका लाभ सिर्फ हमको ना मिले, इसका लाभ यहाँ पे जितने भी प्राणी हैं, पेड़ पौधे, ऊर्ध्वम जिगातु भेषजम, जो भे, जो भेषज हैं, जो पेड़ पौधे हैं और जो वन औषधियां, ये सब इन इन सब में ग्रोथ हो, ये आगे बढ़ें, ये ये फले फूलें, खुश रहें। और सन्नो अष्टु द्विपदे, जो दो पैर के प्राणी हैं, यानी कि ह्यूमन बीइंग्स प्रिंसिपली, वो सब लोग स्वस्थ रहें, खुश रहें, आगे बढ़ें और परम तत्व की प्राप्ति की तरफ, मोक्ष की मोक्ष की तरफ आगे बढ़ें। और सम चतुष्पदे, जो चार पैर के प्राणी हैं, उनको भी जो है हर तरह का लाभ मिले। हम जो कुछ कर रहे हैं, जो प्रार्थना कर रहे हैं, जो योग कर रहे हैं, जो जप कर रहे हैं, जो तप कर रहे हैं, जो यज्ञ कर रहे हैं, इसका लाभ हम सिर्फ हमको न मिले, सब प्राणियों को मिले। ये इस तरह की भावना मिलती जुलती जो है वो सब जगह थी और इसीलिए हजारों लाखों वर्षों तक ये पृथ्वी में मानव जात जो है वो प्रकृति के साथ शांतिपूर्वक और एक सामंजस्य जोड़ के रही।
तो आ, ये फिर बदला, ये जो है सत्रह साल पहले बदला, वो बड़ी लंबी कहानी हो जाएगी। मैं बहुत आपको बुलेट पॉइंट्स बता रहा हूँ कि 325 में यूरोप में रोम नाम का जो बहुत बड़ा शक्तिशाली एम्पायर था, वहाँ के जो एक पोप थे, जो वहाँ के राजा थे, उनका नाम था कॉन्स्टेंटिन। तो वो कई कारण हैं, उनकी कुछ मजबूरियाँ ऐसी हो गई कि उन्होंने फिर उस समय जो ईसाई धर्म होता है, जो कि ओरिजिनली जो रेगिस्तान में प्रजातियाँ रहती थी, रेगिस्तान में जो सेमिटिक ट्राइब्स रहती थी, वो लोग उसको प्रैक्टिस करते थे। तो आ, उन लोगों का ये जो ईसाई धर्म था, इन्होंने अपनाया और इसको अपना राष्ट्र धर्म बना लिया और स्वयं को उसके राजपुरोहित घोषित कर दिया। तो ये इस भूमंडल के इतिहास में पहली बार था कि the head of the state was also the head of the church, और जो कि हम लोगों के देश में बिल्कुल अलाउड नहीं था। हमारे देश में हजारों साल से ये संस्कृति चली आ रही थी कि जो राजा होते थे उनके पास economic power, state power, military power, हर तरह का पावर रहता था, लेकिन स्पिरिचुअल पावर को वो लोग हायर पावर मानते थे और वो राजपुरोहित और आचार्यों के पास, गुरुओं के पास होता था। लेकिन गुरुओं के पास कोई मिलिट्री पावर नहीं रहता था। इनफैक्ट जो गुरु लोग होते थे, they had to take a vow of poverty, उनको गरीब होने का आ, की प्रतिज्ञा लेना पड़ता था और वो लोगों के दान दक्षिणा पे रहते थे, लेकिन उनके पास स्पिरिचुअल पावर रहता था और जो राजा होता था वो उनके चरण छूता था, उनसे एडवाइस लेता था। तो ये पावर को उन्होंने इस तरह से डिस्ट्रीब्यूट कर रखा था, क्योंकि पावर एक खतरनाक चीज होती है, ये तो सब लोग जानते हैं। तो अब यहाँ पे जो किंग कॉन्स्टेंटिन जो थे, उन्होंने जो स्टेट पावर और हेड ऑफ द चर्च भी हो गए, और उन्होंने ईसाई धर्म का जो वर्जन उसका जो है, जो उन्होंने जिस प्रकार का उसमें से काट छांट करके और जो उसकी जो उन्होंने ग्रंथ बनाया, जो उसका ऑफिशियल वर्जन था, जिसको मैं चर्चियानिटी कहता हूँ, तो उसमें ओल्ड टेस्टामेंट की एक ऋचा है। ओल्ड टेस्टामेंट में एक ऐसी बात लिखी है कि अनादिकाल में जब पहली बार वो गॉड ने मानव लोगों को बनाया, जब एडम और ईव और मानव लोगों को बनाया, तो उनसे उन्होंने कहा कि behold I give you this planet and I make you in my image. भगवान कहते हैं उन उन पहले ह्यूमन बीइंग से, पहले आदम जात के लोगों से कि मैं तुमको ये ये पृथ्वी दे रहा हूं, इसमें जितने भी पेड़ पौधे, जितने भी जानवर, जितने भी पशु पक्षी और जितने भी पहाड़, नदी, जितने भी संसाधन हैं, उन सब के बॉस, तुमको तुमको हम इनका, इनके ऊपर डोमिनियन दे रहे हैं। जहां है तेरे लिए, तू नहीं जहां के लिए। ये पूरी दुनिया तुम्हारे यूज के लिए है, तुम्हारे लिए है। तुम और तुमको तुम तुमको इसके लिए कुछ नहीं करना है, क्योंकि तुमको मैंने अपनी इमेज में बनाया है, तुमको और सिर्फ तुमको। यानी कि गॉड कह रहे हैं मनुष्यों से कि हे मनुष्य, मैंने तुमको अपने अपने आकार में, अपने तरह का बनाया है, और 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 किसी प्राणी को नहीं। पेड़ पौधे, पशु पक्षी, फूल, नदी नदियां, और किसी में न तो आत्मा है न ईश्वर है। ईश्वर तो सिर्फ मैं हूं, दूसरा कोई नहीं है। और तुमको मैंने अपने प्रतिबिंब के रूप में बनाया है, अपनी इमेज में बनाया है, और तुम इनके साथ जो यूज करना चाहो, जैसे करना चाहो, यूज करना चाहो। तो ये जो कल्चर बना यूरोप में सत्रह सौ साल तक ये कल्चर बना, तो धीरे धीरे ये आइडिया कि हम लोग भगवान की इमेज में बने हैं और ये सारे पशु पक्षी हमारे यूज के लिए हैं, सारे खाने, सारे संसाधन, सब कुछ जो है, पानी हो, चाहे वो खाने हो, चाहे वो सोना हो, कॉपर हो, तेल हो, जो भी हो, वो हमारे यूज के लिए है। तो ये ये जो एक खतरनाक विचारधारा थी, ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है, इसके लिए मैं किसी किसी को दोषी नहीं ठहराऊंगा। अब ऐसा हुआ तो ये जो है धीरे धीरे ये उस कल्चर में आ गई। वो कल्चर जो कहता है baa baa black sheep have you any wool, हे भेड़ तुम हमको क्या दे सकते हो, और वो बेचारा हाथ जोड़ के कहता है yes sir, yes sir, three bags full, हम देंगे भैया आपको, आप हमारे गुरु हैं, हमारे मास्टर हैं, हम आपको तीन उसकी जो है झोले बैठ के दे देंगे। तो क्या कहते हैं कि, तो हम आपसे ये कहना चाहते थे कि ये सब जो है इतिहास है, ये मेरे विचार नहीं है, ये सब लिखा हुआ है, सब बिल्कुल प्रूवन है, आप लोग देख सकते हैं। मेरा ये ध्येय नहीं है कि मैं मैं किसी धर्म की या किसी व्यक्ति विशेष की या किसी भी लोगों की किसी विचारधारा की बुराई करूं। ये जो फैक्ट है, क्योंकि हम ये खोज रहे हैं, आप समझ रहे हैं, हम ये खोज रहे हैं कि डायग्नोसिस क्या है, वो आ, मतलब कि what is the root cause. आज जो हम लोग सांस नहीं ले सकते हैं, पानी नहीं पी सकते हैं, और आजकल की टेक्नोलॉजी जो है, जो जैसे ही टेक्नोलॉजी की एडवांस की मैं बात सुनता हूं तो मेरी रूह कांप जाती है, क्योंकि मैं एज ए साइंटिस्ट मैं जानता हूं कि जब टेक्नोलॉजी एडवांस करती है तो उसके साथ साथ या तो उस टेक्नोलॉजी के प्रोडक्शन में या उसके डिस्पोजल में या उसके यूज में कहीं ना कहीं पे पर्यावरण को भयंकर क्षति है। तो ऐसा क्यों है? ये प्रश्न ये है कि क्या टेक्नोलॉजी ऐसी नहीं हो सकती? हम लोग हम लोग के अंदर वो कौन सी गलत विचारधारा है जिसकी वजह से हम लोग इस तरह की टेक्नोलॉजी बना रहे हैं, इस तरह की इकोनॉमिक्स बना रहे हैं, इस तरह की पॉलिटिक्स बना रहे हैं, इस तरह की लाइफस्टाइल बना रहे हैं, इस तरह का एक कंज्यूमर कल्चर बना रहे हैं, जिसमें कि जिसका नतीजा यह है कि हम लोग जो है, हम लोग के पास एयर कंडीशनर्स हैं, कार्स हैं, एरोप्लेन्स हैं, इंटरनेट है, लेकिन हम लोग की किडनी सड़ रही है, हम लोग का लिवर सड़ रहा है, हम लोग जो है सांस, हम लोग सांस लिए बिना मरे जा रहे हैं, तरह तरह के हम लोग के रोग हो रहे हैं, क्या कोई दूसरा रास्ता नहीं है? और अगर हम लोग कोई गलत रास्ता ले लिए हैं तो हम लोग क्या ये पॉसिबल नहीं है कि हम लोग कोई गलत रास्ते जा रहे हैं तो कुछ कुछ कदम हम लोग वापस आके एक नई दिशा में चलें? ये सब Spiritual Ecology है। इसमें योग की क्या भूमिका आएगी मैं अभी आपको बताऊंगा। तो खैर ये चीज जब अपने यूरोपियन लोगों के कल्चर में अच्छी तरह से उनके डीएनए में आ गई कि हम भगवान के इमेज में बने हैं, वो उससे वहां के कुछ विचारकों ने जब तंग हो गए तो फिर साइंटिफिक रेवोल्यूशन हुआ। और साइंटिफिक रेवोल्यूशन जो हुआ तो उसमें ये क्या कहते हैं कि आम, ये इसका इस समस्या का निदान निकालने के लिए उन लोगों ने science, industrial revolution, scientific revolution हुआ, एज ऑफ एनलाइटनमेंट जिसको करते हैं, ये सब हुआ। आ, ये अराउंड 1750, आज से दो ढाई सौ साल पहले शुरू हुआ ये प्रक्रिया। आ, लेकिन इसमें एक बहुत अनफॉर्चुनेट चीज ये हुई कि इसमें ये आइडिया कि human beings are made in the image of God and the rest of creation is um, you know, uh, for a resource for human consumption. ये पूरी की पूरी पृथ्वी और उसके प्राणी हम लोगों के यूज के लिए हैं, हम लोगों के उपयोग के लिए हैं। ये बात जो है वो इस साइंटिफिक रेवोल्यूशन में भी आ गई। अगर आप Francis Bacon, Rene Descartes, Galileo Galilei और इन सब लोगों की राइटिंग्स को पढ़ेंगे और हिस्ट्री ऑफ साइंस पढ़ेंगे तो आपको ये देख के आप दंग हो जाएंगे और थोड़ा दुख भी होगा अगर आप संवेदनशील होंगे कि ये जो उनसे जब पूछा गया कि ये जो आप लोग ये साइंस साइंस जो बोल रहे हैं ये क्या चीज है, ये साइंटिफिक, ये जो साइंस की आप लोग जो बात करते हैं तो क्या है, तो इन्होंने बोला जैसे फ्रांसिस बेकन थे कि the purpose of scientific inquiry is to understand nature and the forces of nature so that we can exploit those, exploit nature and make nature work for us. यानी कि नेचर पे हम लोग पूरी तरह से अधिकार प्राप्त कर सकें, नेचर प्रकृति को अपनी दासी बना सकें, ये ये उसमें स्पेसिफिकली लिखा हुआ है। यहाँ पे एक जगह पे ये फ्रांसिस बेकन थे, उन्होंने यहाँ भी कहा था कि we have to torture nature in order to reveal her secrets. तो ये चीज आ, क्योंकि ये एक साइंटिफिक रेवोल्यूशन एक मन की क्रांति थी, it was a revolution of the mind, it was not accompanied by a spiritual revolution. अगर उस समय एक आध्यात्मिक क्रांति भी हो गई होती तो आज हम लोग इस विषम परिस्थिति में नहीं बैठे होते, लेकिन वो नहीं हुआ। तो एक माइंड का रेवोल्यूशन हो गया लेकिन स्पिरिचुअल ग्रोथ नहीं हुई थी। इसलिए उन्होंने ये आइडिया कि we are made in the image of God and the rest of nature is a resource for human consumption, इसको उन्होंने डिस्कार्ड नहीं किया, ये साइंस में आ गया। अब यही कारण है कि अब आप देखिए कि आज जैसे कि जो न्यूक्लियर बॉम्ब्स की टेस्टिंग होती है बॉटम ऑफ द ओशन में, तो उसमें millions of life forms destroy हो जाते हैं, लेकिन साइंस की प्रगति के लिए एवरीथिंग इज अलाउड।
वेलिंग जो है, इतना बड़ा सुंदर प्राणी, वेल जो है स्कूल बस से भी बड़ा सुंदर अहिंसक प्राणी है, उस, उसके लिए अब जाके हजारों साल तक वेलिंग हो रही थी, उसको बैन किया है एक इंटरनेशनल फेडरेशन ने, लेकिन उसमें भी एक सब क्लॉज है कि साइंटिफिक रिसर्च के लिए अलाउड है। आप लोग तो जानते हैं, आप लोग जो इसमें बायोलॉजी और बायोकेमिस्ट्री और मेडिसिन में हैं, कि साइंस की प्रोग्रेस के लिए कुत्ते, चूहे, बिल्ली, बंदर और घोड़े और चिंपैंजीज एंड खास तौर से रीसस मंकीज के ऊपर बड़े सारे क्रूर क्रूर प्रयोग होते हैं। क्योंकि हम आप कहना ये चाहते हैं कि ये सब उस कल्चर ने, उस संस्कृति ने साइंस को बनाया। ये भारत के ऋषि मुनि लोगों ने नहीं बनाया जो मॉडर्न साइंस है, ये उस संस्कृति ने बनाया जो कि 1700 साल से जिनके डीएनए में ये डाला गया था कि भाई ये सब जानवर वगैरह जो हैं, ये पेड़ पौधे, इनमें कोई आत्मा नहीं है, इनके अंदर कोई ईश्वर का कोई तत्व नहीं है, वो तो सिर्फ मेरे अंदर है और ये हमारे यूज के लिए बने हैं। तो ये इनके बिल्कुल इनके अचेतन मन में ये बात बैठी हुई थी। इसको अगर साइंटिफिक रिवोल्यूशन के समय इसको अगर हटा दिया गया होता तो बहुत अच्छा होता। इसके बाद जो थर्ड, तो पहला पॉइंट ये था कि जो ओल्ड टेस्टामेंट को अपनाया गया, जो विश्व का सबसे 325 एडी में विश्व का सबसे शक्तिशाली जो साम्राज्य था, मिलिट्री एक एक्सपेंशनिस्ट एम्पायर था, रोम एम्पायर, उसने इसको अपना स्टेट रिलीजन बना दिया ओल्ड टेस्टामेंट को। ये अनफॉर्चुनेट हुआ। और 1700 साल के बाद ये इंडस्ट्रियल साइंटिफिक रेवोल्यूशन हुआ, उसमें भी ये आइडिया आ गया, ये गलत आइडिया आ गया। बाकी सब बहुत अच्छा था, हम पूरे साइंस को ट्रैश नहीं कर रहे हैं, science is a search for the truth, तो वो अच्छी चीज थी, लेकिन एक बहुत अच्छे कंप्यूटर प्रोग्राम के साथ एक वायरस भी घुस जाए, ये अनफॉर्चुनेट हुआ। तो हम पूरी साइंस की बुराई नहीं कर रहे हैं भाई साहब, क्षमा करिएगा आप में से जो साइंटिस्ट लोग हैं, हम साइंस के पुजारी हैं, खुद साइंटिस्ट हैं और आधा जीवन हमने साइंस के ही माध्यम से अपना रोटी नमक कमाया है, तो हम ये नमक हरामी नहीं कर रहे हैं। लेकिन जिस तरह से every human being has a dark side, every human being, और उसके उसके डार्क साइड के ऊपर प्रकाश लाना, उसके बारे में आत्मनन मनन चिंतन करके उस उसको उसमें जो है ज्ञान का प्रकाश लाना ही एक बुद्धिमान व्यक्ति की पहचान है। उसी तरह से साइंस में जो हर्टफुल चीजें हैं, जो हार्मफुल चीजें हैं, उनके तरफ मैं लोगों का ध्यान ला रहा हूँ। यही Spiritual Ecology है। तो अब ये देखिए, अब थर्ड जो गलत चीज हुई वो डार्विन साहब आए थे, और मैं आपको बता दूं कि जितने भी साइंस के जितने भी जन्मदाता थे, जितने भी इसके जो जिन्होंने इसको जन्म दिया, Galileo, Francis Bacon, Rene Descartes, Charles Darwin और भी बाद में जो आए और उस समय जो थे, ये सब के सब डीपली रिलीजियस थे। दे वर डिवाउट कैथलिक्स, और ईश्वर में सब विश्वास करते थे, इनमें एक भी एथीस्ट नहीं था। और लेकिन इन लोगों ने अनफॉर्चुनेटली ये आइडिया इन लोगों के अंदर था। तो अब डार्विन ने जो ये आइडिया इंट्रोड्यूस कर दिया एक और, कि man is not made in the image of God, man is made in the image of a monkey.
और मतलब कि हम लोग जो है एवोल्यूशन का आइडिया डाल दिया। तो खैर ये एक तरफ से तो ठीक था, लेकिन इसके साथ दिक्कत ये होगी कि उन्होंने ये सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट और कंपटीशन वाला जो आइडिया दे दिया, ये बहुत नुकसान दे दिया हम लोगों को। ये बहुत ही गलत एक आइडिया था। ये सिर्फ मैं नहीं कह रहा हूँ, आजकल जो लीडिंग बायोलॉजिस्ट हैं और जो बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज में जो आजकल जो काम हो रहा है इकोलॉजी में, बायोलॉजी में, तो लोग यही बता रहे हैं कि competition is not the law of nature, it is cooperation. जो है प्रतिस्पर्धा जो है वो प्रकृति का न्याय नहीं है, मरो या मारो ये न्याय न्याय नहीं है। और ये बड़ा अनफॉर्चुनेट था क्योंकि डार्विन ने जब ये आइडिया इंट्रोड्यूस किया तो धीरे धीरे ये आग की तरह से फैल गया और अब हम लोगों की पॉलिटिक्स, हम लोगों की इकोनॉमिक्स, हम लोगों के स्पोर्ट्स, हम लोगों का आर्ट और एंटरटेनमेंट, आर्ट भी हर जगह कंपटीशन, स्कूल की पढ़ाई में, कॉलेज की पढ़ाई में कंपटीशन, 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 हमेशा जो है कंपटीशन ही हम लोगों के पूरे मॉडर्न ह्यूमैनिटी की जड़ हो गई, आधार हो गया। लेकिन एक्चुअली डार्विन वाज रॉन्ग। उसने जब जब उसने वो गैलापागोस आइलैंड में गए थे, उन्होंने एक पेड़ के नीचे देखा कि पेड़, एक बहुत बड़ा पेड़ उगा है और उसके उगने की वजह से छोटी छोटी झाड़ झाड़ियां जो होती हैं, छोटे छोटे पौधे होते हैं, वो सब मर गए। तो उन्होंने कहा, आहा, I have discovered a great law of nature, survival of the fittest, natural selection. इसमें जो कमजोर प्राणी हैं वो मर जाएंगे क्योंकि competition is law of nature, मरो या मारो वाला न्याय है, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट है, डॉग ईट डॉग है। और ये और ये बात रॉयल सोसाइटी को उन्होंने भेज दी, सब लोगों को बड़ी अच्छी लगी और ये धीरे धीरे हम लोगों के ये हर चीज में घुस गया। लेकिन अब जो है, अब नहीं, पिछले दस पंद्रह साल से साइंटिस्ट ने देखा है कि जो बड़े बड़े पेड़ होते हैं जैसे जायंट सिक्वोयाज, रेडवुड्स, हम खुद गए थे वहां पे अमेरिका में योसेमिटी नेशनल पार्क में जो जायंट सिक्वोयाज हैं उनको मैंने देखा था, उनकी जड़ें जो हैं they reach out to each other, पेड़ पौधे जो हैं they and they exchange nutrients, मतलब कोऑपरेशन इज द लॉ और कंपटीशन उसके ऊपर एक हेल्दी वेरिएशन होता है। If you think of competition of as the waves on an ocean, these waves of competition that exist on the ocean, they uh, are overlaid on a huge several miles deep layer of cooperation. हम और आप जिंदा नहीं रहेंगे, हम लोगों का 20 टू 30 परसेंट हम लोगों का जो बॉडी वेट है वो सहायक जीवाणु है इस पृथ्वी पर। अब हम लोग जो आजकल जैसी मानसिकता हो गई है लोगों की, टीवी पे हम लोग जो एड्स वगैरह देखते हैं कि ये टूथपेस्ट ले लो, ये साबुन ले लो, ये फिनाइल ले लो, ये सैनिटाइजर ले लो, ये बैक्टीरिया को मारना है, वायरसेस को मारना है। सच्चाई ये है, बायोलॉजी आपको ये बताती है कि 99.9% जो बैक्टीरियाज और वायरसेस हैं इस प्लेनेट में, 99.9% वो या तो हम लोगों के दोस्त हैं, वो फ्रेंडली हैं, या तो न्यूट्रल हैं, हमको कोई नुकसान नहीं पहुंचाते। लेकिन पॉइंट वन परसेंट जो है वो पैथोजेनिक हैं, टाइफॉइड और कॉलरा और ये कोरोना टाइप के, ये बहुत कम परसेंटेज है। लेकिन इस पॉइंट वन परसेंट को मारने के लिए मॉडर्न ह्यूमंस जो है वो 99.9% को मारने में तुले हुए हैं। कितने लाख टन जो है हम लोग पेस्टिसाइड और हर्बिसाइड और ये तरह तरह के ये राउंड अप ये जो बना रहे हैं, सब जगह छिड़क रहे हैं, अपने घरों में भी फिनाइल मारो तो ये करो, ये छिड़को, ये हम लोग को बहुत नुकसान पहुंचा रहा है। तो कोऑपरेशन इज द लॉ। तो अब ये, ये अब आपको मैं बता रहा हूँ कि हम लोग जो यहाँ पे ये पहुंचे हैं कि हम लोग पानी नहीं पी सकते हैं और आ, क्या कहते हैं कि आ, सांस नहीं ले सकते हैं, ये जो विषम परिस्थिति है और इससे रिलेटेड जो मैंने सारे प्रॉब्लम शुरू में बताए थे, इनकी जड़ यही है कि हम लोगों का जो वर्ल्ड व्यू है, जो वर्ल्ड व्यू है वो एक scientific, materialistic, reductionist, atheistic world view है, जिसमें कि the supreme principle of creation is a dead piece of matter. Fundamental particles जो स्ट्रिंग है और जो क्वार्क्स और gluons, neutrinos, electron, proton, neutron, जिनके अंदर कोई लाइफ नहीं है, आत्मा की तो बात ही मत करिए, आत्मा की बात अगर आप कोई फिजिसिस्ट करेगा तो उसको तुरंत नौकरी से निकाल देंगे। तो ये जो एक मरी हुई एक चीज है टेन डायमेंशनल स्पेस में स्ट्रिंग, इसी से पूरी सृष्टि बनी है। अब आते हैं हम योग पे। अब इस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे किया जाए, हम लोग जो है ये जो हम लोगों की समस्या है इतनी बड़ी, इससे बाहर निकालने का रास्ता कैसे होगा? तो देखिए, ये जब इतनी बड़ी परिस्थिति है तो कोई इसका एक मैजिकल पिल नहीं है, बहुत तरीके से इसको अटैक करना पड़ेगा। हमने बताया था कि हर every man, woman and child on the planet will have to become an activist for the environment. लेकिन इसमें हम लोग योग से क्या सीख सकते हैं, क्योंकि आज अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस है, today is international yoga day, तो इस ऋषि मुनियों की महाविद्या को प्रणाम करते हुए, और ये, ये वेदों से ही ये जन्म ली है, तो वेद क्या कहते हैं कि अगर वे, अगर वैदिक ऋषि आज जिंदा होते, उनके पास हम लोग जाते और कहते कि आप बताइए कि हम लोगों की ये जो हालत हुई है इसका कारण क्या है, इसका निवारण क्या है, तो वो क्या जवाब में देंगे? मुझे ऐसा लगता है, मैं कोई ऋषि नहीं हूं, लेकिन जो थोड़ा बहुत माता पिता के आशीर्वाद से और गुरुओं के आशीर्वाद से जो हमने पढ़ा है वो आपको बता रहे हैं। तो उसमें योग की बहुत बड़ी भूमिका है। और ये सिर्फ हिंदुस्तान के गुरुजन और ऋषि लोग नहीं कह रहे हैं, जो विदेशों में जो अच्छे विचारक हैं वो भी यही बात कहते हैं। आपको ये जान के इंटरेस्टिंग लगेगा कि आइंस्टाइन, आइंस्टाइन का नाम तो आप सभी लोग जानते होंगे, मरने के कुछ दिन पहले उन्होंने किसी मैगजीन, शायद वो डर स्पीगल, स्पीगल मैगजीन थी, उस मैगजीन के में इंटरव्यू दिया था। उसमें उन, उनसे एक वैज्ञानिक वो जर्नलिस्ट ने पूछा कि you know quantum mechanics is the last, 1925 में क्वांटम मैकेनिक्स का जन्म हुआ था, जिसमें कि आइंस्टाइन ने और हाइजेनबर्ग ने और वोल्फगैंग पॉली ने uh, इस तरह के पाँच छह ठो साइंटिस्ट थे, इन लोगों ने बहुत बड़ा रोल प्ले किया था, अरविंद श्रोडिंगर ने। तो फिजिसिस्ट ये कहते हैं कि ये इसके बाद जो है कोई मेजर डिस्कवरी नहीं हुई है, इम्प्रूवमेंट्स हुए हैं। तो आइंस्टाइन से उसने बड़ा अच्छा क्वेश्चन पूछा, उसने कहा कि do you think that we have discovered all the secrets of nature, there is nothing more to be discovered because quantum mechanics is theoretically supposed to explain everything, everything, you know, all the answers can be uh, gained through quantum mechanics. So do you think that we have discovered everything to be discovered, or there is still something left to be discovered? क्या जितना भी हम लोग खोज सकते थे विज्ञान के क्षेत्र में, फिजिक्स के क्षेत्र में, क्या वो सब खोज लिया गया है कि अभी कुछ बाकी भी है? तो आइंस्टाइन आइंस्टाइन ने बहुत अच्छा जवाब दिया। आइंस्टाइन ने कहा कि no, there is still a lot to be discovered. Einstein ने बोला कि नहीं भाई, अभी बहुत सारा बहुत सारा डिस्कवर करने को, खोज में बहुत सारी चीजें बाकी रह गई हैं, but the scientist of the future will have to be a man of enlarged perception. उन्होंने बड़ी इंटरेस्टिंग बात बोला, उन्होंने कहा कि scientist of the future would have to be a man of enlarged perception. उन्होंने कहा कि इसमें जो भविष्य में जो वैज्ञानिक होगा उसको उस, he has to be a man of enlarged perception, मतलब कि उसको ज्यादा आज के वैज्ञानिक से ज्यादा संवेदनशील, उसको अपने सुनने की क्षमता बढ़ाना पड़ेगा, अपने देखने की, गहराई से देखने की, समझने की दृष्टा होना पड़ेगा उसको, उसकी क्षमता बढ़ाना पड़ेगा, उसको चिंतन मनन की एनलार्ज परसेप्शन। इसका मतलब है वो, उनके पास ये भाषा नहीं थी, लेकिन वो क्या बोल रहे थे, आइंस्टाइन ये कह रहे थे कि the scientist of the future would have to be a yogi, because yoga का पूरा परिभाषा और डेफिनेशन और ध्येय, लक्ष्य भी यही है कि a yogi is a man of enlarged perception. Yoga में जो जितने भी साधन होते हैं योग के, यम नियम आसन प्राणायाम ध्यान धारणा समाधि, इन सब का अस्तित्व यही होता है, इन सब का परिणाम यही होता है। इनमें इनको अगर हम लोग अच्छी तरह से इनको जो है गुरुओं को प्रणाम करके और भावपूर्ण होके और कृतज्ञता से अपने अंदर पूरा पूरी तरह से हम लोग ओतप्रोत होके, जिन लोगों ने इस दीपक को हजारों साल तक विषम परिस्थितियों में जिंदा रखा, उनको प्रणाम करके जब हम अपना योगाभ्यास करते हैं, प्राणायाम करते हैं, ध्यान करते हैं, तो हमारा परसेप्शन एनलार्ज होता है। तो अब ये आ जाता है बात कि योग जो है, तो साइंटिस्ट आइंस्टाइन ने इसको इंट्यूट किया था, तो योग सिर्फ यही नहीं कर सकता। अब आपको मैं बताऊं कि इस इस विषय में योग की जो उपयोगिता है आज के आज के परिवेश में योग जैसी दवा नहीं मिलेगी आपको। योग के पास सारे आंसर्स नहीं हैं, लेकिन बहुत महत्वपूर्ण आंसर्स, मतलब कि वो आपको आज की जो प्रॉब्लम्स हैं उनमें सॉल्व करने के लिए। उदाहरण के लिए आपको बताऊं कि एक आश्रम था वहां अमेरिका में, जहां मैं अक्सर जाता था, मेरे गुरुओं में से एक मैं उनको मानता हूं, स्वामी राम, आपने सुना होगा, हिमालय, बहुत ही सिद्ध योगी थे हिमालय के। तो उनका बड़ा सुंदर आश्रम था अमेरिका में, होन्सडेल पेंसिल्वेनिया में। तो वहां पे मैं, मैं तो वहां पे नाइनटीन एटीज़ में गया था। नाइनटीन सेवेंटीज़ में एक सज्जन आए थे, एक डॉक्टर, मेडिकल डॉक्टर, उनका नाम था डीन ऑर्निश। वहां पे उन्होंने योग का कोर्स लिया और वहां पे वो कितने महीने रहे मुझे नहीं पता है, लेकिन उनके व्यक्तित्व में योग के प्रभाव से जो आश्रम में रहे तो बहुत परिवर्तन आया। पहले तो उन्होंने अंडा, मांस, मछली सब छोड़ दिया और बिल्कुल वेजिटेरियन डाइट पे आ गए, योग करने लगे और उनको जो कुछ रोग वगैरह थे वो सब ठीक हो गए। तो बाद में उन्होंने एक गजब की रिसर्च किया और वो रिसर्च पब्लिश्ड है, it is called reversing heart disease by Dean Ornish, आप लोग उसको देख सकते हैं। उस समय और इनफैक्ट जब ये किताब पब्लिश हुई थी उसके भी बहुत साल बाद तक जो मेन स्ट्रीम डॉक्टर्स थे और जो मेन स्ट्रीम साइंटिस्ट थे वो कभी इस बात को मानने को तैयार नहीं थे कि भैया जिस आदमी के लिए ये उसको डेट दे दी गई है कि तुम्हारा चलो बीस बाईस जुलाई को तुम्हारा बाईपास होगा, जो बाईपास के लिए जिन लोगों को वेटिंग लिस्ट में डाल दिया गया था, ऐसे पेशेंट्स को लेके जिनको कि मतलब डॉक्टर्स ने कह दिया कि भैया अब दवाइयों से काम नहीं चलेगा, अब जो है वो हार्ट मेडिसिन से काम नहीं चलेगा, आपको बाईपास करना पड़ेगा। ऐसे लगभग कितने सौ दो सौ पेशेंट्स इन्होंने लिया था डॉक्टर डीन ऑर्निश ने, जो योग सीख के आए थे स्वामी राम के आश्रम में। उन्होंने ऐसे पेशेंट्स को लिया, इनके ऊपर controlled double blind study clinical trial किया और ये उन्होंने प्रूव किया पूरी दुनिया को कि उस, उसमें से बहुत लार्ज परसेंट, मतलब हमको ठीक से याद नहीं है, लगभग अस्सी प्रतिशत, जो कि बहुत बड़ी चीज हुई, उनको, उनको जो है बाईपास सर्जरी से बच गए वो लोग, उन लोगों का हार्ट डिजीज रिवर्स हो गया। पहले ये था कि भैया जब प्लेक आ गया तो या हार्ट जब डिजीज हो गया, उसमें प्लेक्स आ गए, उसमें तरह तरह के कचड़ा भर गया, तो उसको आप रिवर्स नहीं कर सकते हैं, या तो आप स्टेंट लगवाइए या तो बाईपास करिए। लेकिन वो, वो उसके बाद तो ये किताब पब्लिश्ड है रिवर्सिंग हार्ट डिजीज, इसको आप देख लीजिएगा। इस तरह से अब मतलब वहां पे बहुत तेज रफ्तार में काम हो रहा है, मतलब कि हजारों रिसर्च अब तक हो चुकी है। एक हार्वर्ड मेडिकल स्कूल में बड़ी इंटरेस्टिंग रिसर्च हुई थी आज से करीब पच्चीस, बीस, पच्चीस साल पहले। उन्होंने कोई कुछ रोगी लोगों को दो, अम, क्या कहते हैं कि ग्रुप्स में बांट दिया था। एक ही रोग था लेकिन उसके पच्चीस मरीज एक ग्रुप में, दूसरे पच्चीस मरीज दूसरे ग्रुप में। हार्वर्ड मेडिकल स्कूल की बात हो रही है।
किसी योग आश्रम की बात नहीं है, मैं इसलिए कह रहा हूँ कि आप लोग सुनेंगे तो आप लोगों को विश्वास नहीं होगा, लेकिन इस तरह के एक्सपेरिमेंट्स अमेरिका में बहुत हो रहे हैं, इंडिया में लोग नहीं करते हैं, इस बात का मुझे बहुत दुख है। आ, वो कहावत है more Catholic than the pope, तो अब क्या कहा जाए। तो ये आ, क्या कहते हैं कि इन लोगों ने क्या किया कि जो 25 मरीज थे एक ग्रुप में, ग्रुप ए में, इन सब की फोटो और इनका नाम कुछ वॉलंटियर्स थे ऑस्ट्रेलिया में, उनके पास भेजा और उन्होंने कहा कि तुम लोग 15 मिनट रोज हर आदमी, हर आदमी के पास, हर वॉलंटियर के पास एक मरीज की फोटो थी और उसका नाम था, इसके लिए तुम लोग कहीं पे क्वाइटली बैठ के प्रे करोगे कि इसकी रिकवरी जल्दी हो। तो हर 25 मरीज के लिए वहां पे कोई ना कोई वॉलंटियर था जो कि उसको जानता भी नहीं था, उससे कोई उसकी रिलेशन भी नहीं थी, कभी उससे मिला भी नहीं था, उसको देखा भी नहीं था, उससे बातचीत बातचीत भी नहीं की थी, लेकिन वो उसके लिए प्रे करता था। और ये कितने महीने, शायद एक महीने चला या दो महीने चला, हमको उसका अवधि नहीं, मैंने बहुत पहले ये पेपर पढ़ा था और पढ़ के मैं दंग रह गया था। तो और जो बाकी जो, तो ये हर 25 लोगों के लिए था, बाकी जो 25 लोग थे जो कंट्रोल ग्रुप था उनके लिए कोई नहीं प्रे कर रहा था। तो 25 लोग थे, रोग सेम था, हार्वर्ड मेडिकल स्कूल की बात थी, उसमें जिन लोग 25 लोगों के लिए लोग प्रे कर रहे थे, अनजान लोग, और वो भी 20,000 मील दूर ऑस्ट्रेलिया में प्रे कर रहे थे उनके लिए रोज नियम से 15 मिनट रोज। और ये जो दूसरा ग्रुप था उनके लिए कोई नहीं प्रे कर रहा था। तो उसमें इन्होंने स्टैटिस्टिकली ये डेमोन्स्ट्रेट किया और बार बार डेमोन्स्ट्रेट किया कि जिन लोगों के लिए प्रेयर हो रही थी वो लोग जो है उनकी रिकवरी रेट बहुत बढ़ गई थी। तो अब ये इस, इसमें योग कहाँ से आ जाता है, क्योंकि आप लोगों में से बहुत लोगों को पता होगा कि योग एक बहुत ही बृहद शब्द है, एक कोई एक चीज नहीं होती, हजारों तरह के योग होते हैं। आयुर्वेद की किताबों में लिखा हुआ है, बड़ी इंटरेस्टिंग बात, आयुर्वेद के ऋषि मुनि लोगों में इतनी ह्यूमिलिटी थी, ये चरक में, सुश्रुत में और वाग भट्ट में और ये जो अष्टांग हृदय, उसमें लिखा है कि जब हम लोग की आ, हम लोगों का उपचार जब नहीं काम करता है तो जो अल्टीमेट मेडिसिन है वो है मंत्रा मेडिसिन, माइंड मेडिसिन। तो ये जो प्रेयर है ये माइंड मेडिसिन की कैटेगरी में आ जाती है। योगी कहता है कि भाई देखो, अब आजकल साइंटिस्ट भी समझते हैं इस बात को, साइंटिस्ट भी बहुत सारे अच्छे साइंटिस्ट अब समझने लगे हैं। पहले 1950s में मेडिकल साइंस कहता था कि the body is like a machine, वो मैकेनिस्टिक मॉडल था। तो body is like a machine, तो भाई कार है, कार में अगर जो है उसका ऑल्टरनेटर खराब हो गया तो अब उसके लिए उस, उ, उ, उसके लिए जो है आपको नया ऑल्टरनेटर लाना पड़ेगा। अगर उसका ऑयल जो है गंदा हो गया तो नया ऑयल डालिए। तो उसी तरह से वो लोग अपने बॉडी को भी समझते थे कि बॉडी is a machine और उसमें तरह तरह के पार्ट्स हैं। किडनी खराब हो गई तो हटाओ उसको, किडनी ट्रांसप्लांट करो। लिवर खराब हो गया तो हटाओ, एक नया लिवर लगा देते हैं। हार्ट खराब हो गया तो हटाओ उसको, नया हार्ट लगा देते हैं। या अगर कोई कमी है तो ये विटामिन खा लो, जैसे कि कार में जो है वो ढक्कन खोल के ये ब्रेक ऑयल, तो ये स्टीयरिंग फ्लूइड, तो फलाना धमाका डाल दो, या बैटरी खराब है बैटरी बदल दो। तो ये मैकेनिस्टिक मॉडल था। लेकिन तो 1950s में जो टॉप साइंटिस्ट थे वो कहते, वो माइंड का कोई रोल नहीं मानते थे।
वो कहते थे कि नहीं नहीं, डिजीज और हीलिंग में body is like a machine, तो माइंड का कोई रोल नहीं है। उसको उन्होंने बिल्कुल डिवाइड कर दिया था। माइंड की कोई बात करता था तो कहते थे या तो आप चर्च जाइए, या भगवान में नहीं विश्वास करते हैं तो किसी साइकियाट्रिस्ट के पास जाइए, हमारी खोपड़ी मत चाटिए। आप जो है यहाँ पे ये दवा हम दे बता रहे हैं ये लीजिए, या ये सर्जरी करा लीजिए, या ये कीमोथेरेपी करा लीजिए, या रेडियोथेरेपी करा लीजिए, हमसे माइंड वाइंड की बात मत करिए, ये सब जो है ये ये आ, ये अंधविश्वास की चीजें। फिर धीरे धीरे जब लोगों को थोड़ा सा उनका चेतना का लेवल थोड़ा उठा साइंटिस्ट का, तो सेवेंटीज एटीज में लोग इतना मानने लगे थे भाई टेन परसेंट डिजीजेस के हीलिंग में, प्रोग्रेशन में और आ, उनको एक्वायर करने में टेन परसेंट माइंड का रोल होता है। नाइनटीन नाइंटीज़ तक पहुंचते पहुंचते तक वो ये इतना मानने लगे थे भाई डिजीजेस का फिफ्टी परसेंट रोल होता है। अब आज की डेट में, आज की डेट में ये हम लोग नहीं कह रहे हैं, ये बाबा रामदेव ही नहीं कह रहे हैं, ये Stanford medical centre, Harvard medical school, जो जो top most medical research institute हैं, कि 100% of all medical conditions the mind has some role to play. यहां तक कि एक ऐसी भी रिसर्च हुई थी हार्वर्ड मेडिकल स्कूल में कि simple thing like iron deficiency, iron deficiency है तो भैया आप जो है वो आयरन की टैबलेट्स लीजिए, हीमोग्लोबिन लेवल आपका उस, उसमें माइंड का क्या रोल है? आपके शरीर में आयरन कम है तो आप जो है आयरन की टैबलेट लीजिए, इसमें माइंड का क्या रोल है? लेकिन उन्होंने ये किया एक्सपेरिमेंट, डबल ब्लाइंड स्टडी की, तो उसमें उन्होंने देखा कि नहीं, जिन लोगों को प्लेसिबो दिया जा रहा था ये कह के कि आपको हम आयरन की टैबलेट दे रहे हैं, लेकिन उन, उनको एक्चुअली आयरन की टैबलेट, उनका भी आयरन लेवल बढ़ गया, उनका भी आयरन लेवल बढ़ गया। तो उसको उन्होंने इस तरह से समझा कि भाई वो उनका माइंड इतना स्ट्रांग था, वो बिलीफ इतना स्ट्रांग था कि हमको जो है आयरन की टैबलेट दी जा रही है, मेरे शरीर में आयरन बढ़ रहा है, कि उनके खाने में जो आयरन था जो पहले एब्जॉर्ब नहीं हो रहा था वो ठीक से एब्जॉर्ब होने लगा। तो यहाँ तक कि आपको कोई ट्रॉमा हो, कोई इंजरी हो, कोई फ्रैक्चर हो, तो भी आपकी मनोस्थिति जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, और वो, वो जो है इसको, इसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। तो जब आप इस बात को एक्सेप्ट कर लेंगे तो तुरंत आप योग के क्षेत्र में और योगियों के घर में पहुंच गए, क्योंकि योग जो है, yoga is all about you know the mind, training the mind and and the soul behind that. अब जैसे कि अब जो इकोनॉमिक प्रॉब्लम है, अब देखिए योग की जो सीढ़ी शुरू होती है जो पतंजलि योग दर्शन की, तो उसमें है जो योग की किंडरगार्टन है, जहां से जो पहले चरण है, पहली सीढ़ी है, जिसको कि सब लोग इग्नोर कर देते हैं, लेकिन बड़ी मुश्किल है ये, ये हो नहीं पाती है। लेकिन फिर, फिर भी आ, सबसे इंपॉर्टेंट यही है, और इस, इसको अगर ध्यान नहीं दिया, जो कि प्राय 99% लोग ध्यान नहीं देते हैं, तो योग में सफलता नहीं मिल सकती। लेकिन ये पतंजलि योग सूत्र में है यम और नियम, तो यम जो है उसमें जी
Sir, excuse me sir. जी सर, मैं आपको इंटरप्ट करना चाहूँगी। uh, कुछ ही सेकेंड मिनट्स रह गए हैं uh, इस सेशन के एंड के लिए।
जी ठीक है, ठीक है, तो मैं वाइंड अप करता हूँ कि आ, हम एक दो मिनट में वाइंड अप करते हैं। तो जैसे कि अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह। तो अब इसमें ये जो चीजें हैं योगियों की ही, योग की जो चीज है, अपरिग्रह मानी नॉन एक्यूमुलेशन ऑफ पोजेशंस। तो ये जो आजकल की मॉडर्न लाइफस्टाइल है, you know, of living with exaggerated needs and filling our houses with all these possessions, ये इस जिससे कि पर्यावरण को नुकसान हो रहा है, वो रुक जाएगा अगर हम लोगों की योग की फिलोसफी जो है उसका प्रचार होगा। अपरिग्रह, अहिंसा, अगेन अगर अहिंसा को हम लोग अपना लेंगे तो we'll be more careful about destroying the environment. सत्य जो है, महात्मा गांधी जो है सत्य और अहिंसा, जो हजारों साल Mahatma Gandhi didn't discover satya ahimsa, he applied it. It was around for thousands of years before him, but he just took it and applied it in the sphere of politics and social action, and he achieved a miracle. तो इस तरह से योग के तरफ अगर हम लोग का ध्यान जाएगा तो बहुत सारे प्रॉब्लम्स हम लोग के जो है चले जाएँगे। ये जो उसमें जो नियम हो उसमें शौच, संतोष, containment, yoga teaches you to be contented. तो ये जो चूहे की दौड़ है, जो भाग दौड़ है जिसकी वजह से पर्यावरण नष्ट हो रहा है, इसमें अगर लोग कंटेंटेड रहेंगे, शौच साफ सुथरे रहेंगे, स्वाध्याय यानी कि सेल्फ रिफ्लेक्शन करेंगे, तो बहुत सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएँगे। You know, तपह, जो जीवन में जो कठिनाइयाँ होती हैं उनको आ, क्या कहते हैं कि welcome करें हम लोग जो है और उन, उनको जीते, तो उससे हमारी स्पिरिचुअल ग्रोथ होगी। ईश्वर प्रणिधान, and we should never forget God. तो जो रामकृष्ण परमहंस ने कहा था कि whatever you do, if you do it to glorify your own small self, it will be a curse to you and to the world. But whatever you do, if you do it to glorify God, it will be a blessing to you and to, to, to uh, the rest of the world. तो ये हम लोग ये कह के मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। और आखिरी में मैं ये कहूँगा कि अगर शशि बालाजी हमको परमिशन देंगी तो एक गोरखनाथ जी का भजन है जो कि आ, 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 मुझे बहुत अच्छा लगता है। सात हजार साल पहले गोरखनाथ जी ने लिखा था वो, उसका मैं आ, अंग्रेजी में अनुवाद बता देता बता देता हूँ, फिर वो गोरखनाथ जी की भाषा में आपके लिए प्ले होगा। मैंने ही गाया है उसको, बनारस में एक बोट में गाया है। तो वो उस उसको मैं भजन को इसलिए चूज कर रहा हूँ कि उसमें दो लाइन में उन्होंने पूरे योग को समराइज कर दिया है, दो लाइन में, इसलिए मुझे बहुत पसंद है। ये कहते हैं, O Siddhas, chant Om, chant Omkar, for, for it is the essence of purification of the kaya. Kaya means the seven sheaths of the human body, physical, mental, emotional, psychological, the pranic, the spiritual, and blissful. All the seven sheaths are purified by chanting Om. The divine melody resounds in the crown of the head, and my soul is awake day and night. Listening to this melody and its connecting thread to infinity, my soul is in ecstasy day and night. Catch hold of the five, Let go of the three, bring the eight to your doorstep. Catch hold of the five means the, you know, restrain the five senses. Let go of the three, meaning let go of the three gunas out of which Maya is composed. Uh, you know, Sattva, Raj, Tam. In other words, let go of all illusions and delusions that stand between you and your true self. Catch hold of the five, let go of the three, bring the eight to your doorstep. If you do this much, catch hold of the five, let go of the three, the eight occult powers, Ashta Siddhiyan, of clair or clairaudience, clairvoyance, etc., etc., by location, uh, they will come to your doorstep begging to be let in. So catch hold of the five, let go of the three, bring the eight to your doorstep. Arise, awake, O swan, drink the nectar of immortality at the confluence of the three rivers. The confluence of the three rivers is the meeting point of the three psychic nerve channels, Ida, Pingla, and Sushumna. They meet here at the location of the pineal gland, and yogis, good yogis, will concentrate their mind and meditate at that point where they are able to drink the nectar of immortality. This is the hint that Gorakhnath is giving. Last paragraph is, says Gorakh the awakened. Uh, um, Chet Gorakh Akhand, uh, says Gorakh the awakened, the one of unbroken light of consciousness. Arise, awake, see the hope and see the light, but see it with your own eyes. So this is the song. इसको आप बजा दीजिए। आप सब लोगों को मैं प्रणाम करता हूँ। शशि बालाजी।
बहुत धन्यवाद सर। मिस्टर पॉल, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि वो म्यूजिक प्ले कर दीजिए।
आ, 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 सिद्ध भजोंकार हो सिद्ध भजोंकार अवधू काया मंजन सार जी, हो काया मंजन सार जी। सिद्ध भजोंकार अवधू काया मंजन सार जी, हो काया मंजन सार जी, काया मंजन सार जी। शिखर भीतर नाद बाजे, शिखर भीतर नाद बाजे, आत्मा दिन रैन जागे। शिखर भीतर नाद बाजे, आत्मा दिन रैन जागे। नाद सुन सुन लागी डोरी, आत्मा दिन रैन बौरी। हो सिद्ध भजोंकार अवधू काया मंजन सार जी, हो काया मंजन सार जी, काया मंजन सार जी। पांच पकड़ो तीन छोड़ो, पांच पकड़ो तीन छोड़ो, आठ लावो घाट जी। पांच पकड़ो तीन छोड़ो, आठ लावो घाट जी। उठो हंसा पीवो पानी, तिरवेणी के घाट जी। हो सिद्ध भजोंकार अवधू काया मंजन सार जी, हो काया मंजन सार जी, काया मंजन सार जी। चेत गोरख खंड रासा, चेत गोरख खंड रासा, खोल कवड़ी देख आसा, देख लो दीदार से जी। सिद्ध भजोंकार अवधू काया मंजन सार जी, हो काया मंजन सार जी, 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 काया मंजन सार जी।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। अब मैं डायरेक्टर NGMA मुंबई श्रीमती अनीता जी से अनुरोध करूंगी कि वह वोट ऑफ थैंक्स दें।
इस जूम सेशन में जितने भी लोग उपस्थित रहे, मुझे लगता है कि उन्होंने डॉक्टर शुक्ला की जो बात सुनी उससे काफी कुछ सीखा होगा। उन्होंने कितने अच्छे तरह से ये समझाया कि किस तरह प्रकृति, मस्तिष्क और आत्मचिंतन, संतोष, ये सारी चीजें जो हैं आपस में जुड़ी हुई हैं। और हमारा सौभाग्य है डॉक्टर शुक्ला की आप जैसे बहुमुखी प्रतिभा के धनी आज हमारे साथ जुड़े और हमें एक तरह से अपनी ही संस्कृति से फिर से परिचित कराया। और जिस संस्कृति के बारे में दुनिया अब लोहा मानने लगी है, अगर हम भी उसके प्रति और सजग हो जाएं और योग को अ वे ऑफ लाइफ मानो अपने ही जीवन का एक हिस्सा बना लें, जिससे जो बन पड़ता है, जिस तरह से, यानी कोई बंधन नहीं है, आपसे जितना हो सकता है वो करे, तो आपकी कई सारी जो परेशानियां हैं वो अपने आप खत्म होंगी। तो आपने जिस तरह से समझाया कि हर चीज के लिए दवाई जो है वो रास्ता नहीं है, अगर प्रार्थना है, अगर आपको विश्वास है, आप अपने मन को नियंत्रित कर सकते हैं, तो वो अपने आप में बहुत कारगर सिद्ध होता है। तो इन्हीं शब्दों के साथ मैं डॉक्टर शुक्ला को हमारे पूरे NGMA परिवार की ओर से और जितने भी लोग आज जुड़े हैं इस कार्यक्रम में, उनकी ओर से धन्यवाद। नमस्कार।